नए स्टूडियो में भाई मोटा खर्चा हो गया तो हमने सोचा थोड़ा वीडियो कॉलिटी बढ़ाने के लिए भी मोटा खर्चा कर दिया जाए इसलिए भाई इतने सारे नए नए कैमरा गेर्स हम खरीद लाए है मजार से हमारे इन नए स्टूडियो में आज भाई पहला और लाज कुछ दिन से वीडियो भी इसलिए नहीं आ रही थी क्योंकि शूडियो इन ही ता शूट करने के लिए लेकिन अब फाइनली भाई हम आ चुके है वापिस तड़कती बढ़कती वीडियो लेकर तो आज की इस वीडियो में इन सभी गैजेट के हम के लिए इसलिए भाईया कैमरास तो ले नहीं थे ना तो तोनी A7C अपने वी वर्ट्वल नोलेज और वी वर्ट्वल गेमिंग के लिए फड़ावट से चलो इनकी अन्बॉक्सिंग करते है ऐसा करता हूँ एक की कर लेता हूँ दूसरे की तो ऑविसली से ही होगा सब असल में डबबे के अंदर जो चार्जर आता है वो केबल वाला आता है बट ये चार्जर जो है सोनी साथ में बंडल में फ्री में दे रही है अगर ये फ्री में नहीं देती तो भाई अलग से हमें खरीदना पड़ता इसका MRP है लगबग 6,700 रुपे का तो ये तो अपने क का कैमरा देखने को मिलता है विद फ्लिप आउट स्क्रीन और साधी साथ में ये फुल फ्रेम कैमरा है ए माउंट के साथ और 4D फोकस के साथ आता है चलो जी जल्देल्दी इसको अंबोक्स कर लेते है यहां पर जो है एक मेमरी कार्ड मिलता है 64GB का जो हम पहले ही निकाल च यह जो बैटरी है ना भाई सेम तू सेम सोनी एसेवं ट्री एंड एस थी में मिलती है एफ्जेड हंड़र भले कैमरा चोटा से बट बैटरी बैकप तगडा मिलने वाला है पुर आती है हमारी में बोडी जिसके हमने पैसा कर चाहिए ने भाई पैकेजिंग तगडी करी एक ब्लैक एक सिल्वर था मैंनका दे दो कोई सबसे बहले भाई कैमरा के फिट और फिनिश की बात करें तो ओविसली वाई सोनी व्रेंड है तो प्रीमियम चीज यह आपको देगा में लॉइक का यूस कर रह गया बोडी में यहां पर सोनी की ब्रेंडिंग दे रखी है अल एफेक्स 3 में ही जो है फ्लिप आउट स्क्रीन का उप्चन मिलता था और वह भाई ओविसली कोशली है थोड़े से इसके अलावा ना सोनी का एक A7 3 कैमरा आता था वही सेम कैमरा है यह बिल्कुल बस होड़ा सा यह हलका कर दिये गया चोटा कर दिया गया और साथ में उसी म बड़ा था और सेंटर में था जबकि इसका चोटा कर दिये गया और लेफ्ट साइड में आ गया जिसकी वएसे भाई साइस जो है ना वो कैमरा की बॉड़ी का काफी चोटा एंड हलका भी हो गया एक मेरी फेवरेट चीज भाई उस कैमरा में रिकॉर्डिंग बटन यहां उपर दे रखा था जो काफी मुश्किल होता था कभी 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 रिकॉर्ड करने में बट S3 की तरह इसमें रिकॉर्डिंग बटन उपर दे दिया अब आप नॉर्मली यहां से ही जो है रिकॉर्डिंग दबा सकते हो बाकी यह जो फ्लैप्स है इसकी भी कॉलिटी काफी इं पिछले तीन-चार साल में हमने आज तक दो मेमरी कार्ड का यूज कभी नी किया हमेशा एक ही करते थे तो हमारे लिए ऐसी कोई दुक्ती बात नहीं है यहां पर आप देख सकते हो भाई Steady Shot Inside 4K लिखा हुए तो यह कैमरा भाई 4K में रिकॉर्डिंग तो कर लेता है बट अब टू 30fps उससे उपर अगर आपको रिकॉर्ड करना है तो आपको 1080p में जाना पड़ेगा फिर आप 60 या 120fps भी शूट कर सकते हो तो बेसिक बेसिक चीज तो मैंने कैमरा के बारे में आपको बता दिया बाकि डिटेल में तो खेर मैं भी अपने चैनल पर बताता नहीं हू बट यह है कि इस वीडियो के एंड तक ना मैं आपको एक डिटेल कंपैरिजन दिखा दूँगा सोनी A7C एन S3 के बीच में कि जो डबल डाई गुना का फरक है प्राइस का उसमें आपको क्वालिटी में कितना चेंज मिलेगा अच्छा आप यह तो खाली बोडी थी भाई करने के लिए लैंस भी तो चाहिए ना जिसके लिए हमने लिया है सुनी का 35 mm फूल फ्रेम लैंस जो आता है भाई F1.8 के साथ तो मतलब जो बैक्राउंड बलर है ना तगड़े वाला मिलने वाले अपनी वीडियो में इससे पहले हमने भाई काभी सारे लैंस रख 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 उपर काफी सारी पनी में लिप्टा हूँ अपना लैंस है इसके अलाबा बहुत सारी पुष्टके और वारंटी कार्ट जो हमें समाल के रखना पड़ेगा यह तो कहना पड़ेगा एपल की तरह ना सोनी भी पैकेजिंग के मामले में पीछे नी रहती मस्ट प्रीमियम पैक इसको लिया क्यों है हमने वह बता देता हूँ एक्च्वल में हमना इससे पहले 50 mm लैंस यूस करते थे अब जब फोड़ा सेटप या स्टूडियो छोटा होता है तो वह काफी जादा जूम हो जाता है बट यह वाला जो लैंस है ना 50 mm से जादा वाइड है तो अगर हम किसी चोटी जगह पे भी या फिर चलते हुए moving shots भी ले रहे हैं तो यह काफी जादा useful रहता है साधी साथ F1.8 तो जैसे मैंने बताया background blur must मिलेगा बाकी build quality तो camera body की तरह इसकी भी भाई तगड़ी है एक दम यहाँ पर दो बटन है एक slider वाला auto focus और manual focus में और यह भी एक बटन है auto focus के लिए जो थोड़ा जादा technical हो जाएगा तो चोड़ो उसमें नहीं जाते सेम तू सेम दूसरे डबे में भी सेम ही चीज है इसके लावा एक यह मेन camera यह end में करेंगे इसके लाव भाई आप डबे में देख सकते हो बहुत सारे अलग-अलग memory cards लिए 128GB, 64GB करकुरा के द भाई investment होगी तकड़ी बट audio quality भी तो चाहिए ना जिसके लिए मैंने लिया है रोड का wireless go 2 अब इसमें ना भाई एक receiver दो transmitter आते यानी एक ही time पर दो लोग भी जो हो वीडियो में बात कर सकते हैं अभी आप जो यहाँ पर mic देख रहे हो ना यह रोड का ही same mic है बट single वाला ह यहाँ देख सकते हो आप लिखा हो है wireless go 2 dual channel wireless microphone है यह रोड का central करके एक software है वो भी इसके साथ free मिलता है आप download कर सकते हो type C devices में भी काम कर जाता है और iPhone, iPad, iPod इन में भी साध ही साध में अगर आप DSLR या फिर mirrorless camera से shoot कर रहे हो उनके साध भी तो एक ही mic सब devices के लिए बना यहाँ पर उपर ही हमें सारे devices मिल जाएंगे यह केबल मिलती है सारी charging के लिए और connectivity के लिए इसके बाद एक pouch है जिसमें आप अपने mic को ले जा सकते हो इदर उदर यह खाने के लिए sound of अपने के बाद आप खा सकते हो यह mainly हमने लिया है भाई अपने finance channel के लिए क्योंकि वहाँ पर आपको पताईए मैं और साधी साथ में अपने जो अजे भाई है वो financial related videos बनाते हैं उसमें ऐसे दो mic की जुरत पढ़ती है मेरे पास यह पहले भी था बट वो मैं यूज करता हूँ गैराज वाली वीडियो प्लस जो राहूल है उसके पास भी एक S3 है अब जो हमारा podcast setup होता ना तो उसमें हम तीन camera angles लगाते थे दो तो अपने पास S3 थे थे बट तीसरा हम यूज करते थे sony का A7 3 quality ना कहीं ना कई मैच नहीं हो पाती थी ओटो फोकस में भी दिख्कत आती थी अब क्या है अपने पास 33 S3 हो गए है तो must podcast शूट हुआ करेगी तीन नो एंगल same to same quality सबसे पहले आप MRP देख लो 3,34,990 रुपे लिखा है बट मैंने ये मात्र 2,85,000 यानी 2,85,000 रुपीज का लिए है यहाँ पर आप देख सकते हो sony की branding दे रखी है A7 S3 दे रखा है यहाँ बोडी बनी हुई है camera की यहाँ पर लिखा भी हुआ है 3 years warranty फड़ावट कर लेते अब ही unboxing खोल तो हम इसको भी चुके थे पड़ यहाँ पर कोई भी आप देख सकते हो memory card नहीं मिलता असल में इसमें जो memory card दलते ना भाई वो बहुत महंगा आता है तो इसलिए sony वाले कहते है अलग से पैसे करचो यह एक हमें इसमें पहले तो HDMI protector मिल जाता है उसके बाद क यह सब मार्किंग हमने करी है sony वालों ने ने करके दी फिर बचा यह वाला compartment इसमें है अपनी सीधा camera की body जिसके लिए हमने भाई या 20 खर्चा है नई camera कोल के भाई फील ही अलगाते है देग ना चम चमाता हुआ and same to same भाई build quality एक नंबर की almost 3 लाग रुपर sony ले रहा है त इतना नहीं बड़ हलकी फुलकी जो बूंदे सनोफोल है यह जेल जाएगा बटन साप देख लो यहां पर recording का मिल जाता है यह on off का है बाकी आगे same बटन है और इसमें भी भाई flip out screen हमें मिल जाती है तो जो भी vlogger भाई लोग है अपने वो सब A7S3 यूज़ करते है मैंने भ काफी फरक है C जो है अपना बहुत हलका है और S3 भाई काफी भारी है जब भी भाई हम वीडियो शूट करते है और यहां पर microphone यूज़ करते है तो यह जो चीज़ थी ना भाई पहले बहुत बज़ती जिसकी वज़से ना शोर सुना ही देता था बज़ यह S3 में जो है रि रियल में ही अपनी आँखों से सामने का नजारा देख रहे हो इससे होता कि आपकी आँखों में भी जोर कम पड़ता है S3 में आपको custom buttons बहुत सारे मिलेंगे जैसे यहां दे रख है यह दे रख है यह दे रख है यह दे रख है ऊपर भी दे रख है जबकि A7C की body को छोटा अब भाई जादा ना time pass नहीं करते है सीधा आपको actual में जो performance या comparison ना वो दिखाता हूं क्योंकि यह सब चीज़े बताइए तो on paper specs है बट actual में जब shoot करने बैठते है उस time पे quality का कितना difference आता है एक लाख 37,000 वाले camera में and 2,85,000 वाले मतलब भाई देड़ लाख रुपे का ल आगे रख दिया है तो यह देखो भाई थोड़ा सा जो है वो लेट होता है autofocus और जैसी अटाऊंगा वह भी हो गया वाप इस से ले आए यह अभी में दिक्कत ना इसमें जब आती है जब कोई object ना moving होता है तब जो है autofocus में कहीं ना कहीं problem थोड़ी बहुत create करते है यह अब आपको फोकस्ट और दिखा देता हूं यह देखो भाई अब यह तो हो गई focus की बाट बर भाई दोनों में actual में लो light performance का काभी फरक है अभी जो आप sony a7s3 की footage देख रहे हो ना 1x50 shutter speed है f1.8 रखा हूँ है और ISO 100 रखा हूँ है जबकि a7c में यह थोड़ा सा difference आ जाएगा तो यह थी भाई अभी तक की सबसे महंगी purchase और unboxing और एक इतना studio में खर्चा किया है तो camera gears में भी कर लेना चाहिए था बाकी वीडियो पसंद आई तो वीडियो को like कर देना मैं ज्यादा camera gears के ऊपर बनाता न्यू वीडियो इसलिए डिटेल में नहीं बताई चीज़े जितना मुझे idea था जितनी knowledge थी उतनी आपको बता दी चैनल प हुआ हुआ है